शाजापुर में आम आदमी पार्टी के जियालाल पठान ने कहा कि अब पार्टी शाजापुर विधानसभा एक सौ सड़सठ से चुनाव नहीं लड़ेगी। आज ही हमें पता चला कि प्रदेश में 160 सीटों के ऊपर आम आदमी पार्टी चुनाव नहीं लड़ रही। जियालाल पठान ने कहा कि मेरी पूरी तैयारी थी, आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार के रूप में मैंने नामांकन भरा है, लेकिन शाजापुर विधानसभा एक सौ सड़सठ से चुनाव न लड़ने का निर्णय पार्टी का है, मेरा नहीं।
जैसा कि आप और हम सब जानते हैं कि आम आदमी पार्टी ने मध्य प्रदेश की 230 सीटों के ऊपर चुनाव लड़ने की घोषणा की हुई थी और हम लोगों ने हमारी विधानसभा में ये अरविंद केजरीवाल के गारंटी कार्ड बांटे हुए थे। तो हमें पूरी आशा थी कि आम आदमी पार्टी 230 सीटों के ऊपर चुनाव लड़ेगी और हमें बताया गया था कि अगली तेईस तारीख तक भी हमें कहा गया था कि आप सर्वे में हैं और आप चुनाव जो है आपका नाम है। तो हमने, मैंने खुद ने एक सौ उनसठ शाजापुर ज़िले की एक सौ उनसठ विधानसभा से अपना नामांकन फॉर्म दाखिल किया है, प्रत्याशी का फॉर्म जमा किया हुआ है, लेकिन पार्टी ने अभी तक हमें मैंडेट नहीं दिया है। आज आखिरी तारीख है, तीस तारीख। तो मुझे लगता है कि शाजापुर विधानसभा एक सौ उनसठ जैसी 160 सीट ऐसी है जिस पे पार्टी ने मध्य प्रदेश में चुनाव नहीं लड़ाने का निर्णय लिया है और मात्र 70 सीट के ऊपर चुनाव लड़ा रही है आम आदमी पार्टी। 160 सीट वो सीट है जहां आम आदमी पार्टी को के सर्वे में कांग्रेस के प्रत्याशी को हराने जैसा सर्वे था। उन सीटों के ऊपर विशेषकर आम आदमी पार्टी चुनाव नहीं लड़ रही है और शाजापुर विधानसभा एक सौ उनसठ भी उनके प्रत्याशी के माध्यम से हार रही थी, इसीलिए ये सीट भी उन्होंने छोड़ी हुई है।
जी, तो क्या आप निर्दलीय चुनाव लड़ने की कोशिश में हैं?
नहीं, मेरा हमेशा से कभी किसी को जिताने का प्रयोजन नहीं रहा है, ना ही किसी को हराने का प्रयोजन रहा। मेरा हमेशा एक ही प्रायोजन रहा है, एक ही मकसद रहा है कि शाजापुर का नवनिर्माण हो, शाजापुर में एक अच्छी राजनीति आए, शिक्षा स्वास्थ्य की राजनीति आए। और मुझसे अगर पूछा जाए तो मैं एक मुस्लिम हूँ, मैं मुस्लिम लीडरशिप को आगे बढ़ाने के लिए अपना मकसद रहा है। आप हमेशा से देखते हुए आए हैं कि कांग्रेस भाजपा की राजनीति में मुस्लिमों को मात्र झंडा उठाने की जगह दी जाती है। अभी भी आप देखिए हमारे क्षेत्र में जितने भी मुस्लिम नेता है वो सब झंडियाँ उठाते फिर रहे हैं, झंडियाँ पार्टियों की जो है लगाते रहे, लगा रहे हैं और उनके जो घोषित प्रत्याशी है, आप देखेंगे कि उनके घोषित प्रत्याशियों ने पूरी तरह मन बना लिया है कि मुस्लिम नेताओं को और उनके कार्य, मुस्लिम कार्यकर्ताओं को उनके साथ में प्रचार में भी नहीं ले जा रहे हैं। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, आप देखिए हर वीडियो को उठा के देखिए। हमारी तो शाजापुर विधानसभा के हर राजनीतिक नेताओं के ऊपर पैनी नज़र थी, मतलब कि सुबह से शाम तक उनके हर चीज़ों के ऊपर नज़र रखे हुए थे हम लोग। और हमने वो तैयारी करी हुई थी कि अगर हम जिया लाला शाजापुर विधानसभा से अगर चुनाव लड़ता तो ये समझ लेना कि हम बहुत अच्छा रिजल्ट भी पाते और मुस्लिम लीडरशिप को आगे भी बढ़ाते। लेकिन ये आप देख ही रहे हैं कि अब आम आदमी पार्टी ने जो निर्णय लिया है चुनाव नहीं लड़ने का, तो मेरा भी चुनाव चुनाव लड़ने का जो है निर्णय कैंसिल हो गया है और मैं निर्दलीय चुनाव बिल्कुल भी नहीं लड़।
ग्रामीण भारत टीवी के लिए शाजापुर से शब्बीर अत्तार की रिपोर्ट।
खबरों में बने रहने के लिए ग्रामीण भारत टीवी को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।